अभी अभी हमारा सरकार में और 35,000 नोक्री का अड़टाइस किया है मैं डेबुलाल जी को रिक्वेस करता हूँ कि हमारा यहां में अच्छा से कोसिंग सेंटर बनाना साहिए और हमारा यह एक मिशन रहना साहिए कि दिमा हसा उसे सबसे ज़्यादा बच्छा को हम पुलिस में भी नोक्री देने का काम करेगा ग्रेट थी ग्रेट फोर में भी हम नोक्री डालने का सबसे ज़्यादा काम करेगा अभी आसाम गवर्मेंन का नोकरी होता है हम लोग का जो पहले नोकरी होते थे तो दिमा हसाव जिला का बहुत लोग नोकरी नहीं मिलते थे लेकिन अभी मैं लास रिजाल से देख रहा हूँ कि थार्ट गेड हो फोर्ट गेड हो या APAC का नोकरी हो दिमा हसाव का लोग बहुत ज़्यादा नोकरी मिलना सुरू हो गिया है अभी हमारा 35,000 वेकेंसी हम लोगों ने अद्वर्टाइज किया हूँ मेरा एक निवेड़न होगा काउंसिल को कि हमारा उम्रांशु खर्तन का बेटा बेटिव को नोकरी मिले इसलिए एक-एक हमारा इहां में कोशिंग का वेबस्ता करना साई है जैसे हमारा भी पूलिस का 10,000 पूलिस का एड़्वर्टाइज हुआ है हर साल एड़्वर्टाइज होता है CRP हमारा BSF हर जगा में ट्रेइनिंग होता है नोकरी मिलता है लेकिन हमारा दिमाहसाओ का लोगों को नोकरी नहीं मिलता है एक तो पहले खबर ने आते है और जब खबर भी आते है अच्छा ट्रेइनिंग नहीं होता है तो इसलिए मैं काउंसिल को रिक्वेस करूंगा मदद में भी करूंगा हमारा उम्रांगसू में जो लोग पूलिस्मेंट भटी होना साइए उसके लिए सुबे-सुबे दोरना, प्रेक्तिस करना एक बरहिया हमारा इहां में ट्रेनिंग स्कूल खुलना साहिए, तभी हमारा बेटा बेटियों को सरकारी में नोक्री मिलेगा, ये काम भी मैं आप लोगों के लिए करके डूंगा